नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Social media पे आपको कैसे ठगा जा सकता है और आपको उससे कैसे बच सकते हैं। Social media यानी कि व्हाट्सएप, Facebook, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ये सारे Social media कहलाते हैं। दोस्तों Social media को लोगों की भलाई के लिए, लोगों को बेनिफिट पहुंचाने के लिए बनाया गया था, लेकिन कुछ लोगों ने इसका मिसयूज़ करना शुरू कर दिया है। हर दिन किसी ना किसी को ठगते हैं, किसी ना किसी नए तरीके से ठगते हैं। एक तरीका पकड़ा जाता है तो दूसरे तरीके से ठगते हैं। तो चलिए आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि तीन ऐसे तरीके जो आजकल लेटेस्ट में हैं और जो चल रहे हैं और उनसे कैसे बचा जाए, इन दोनों चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं som dahiya. I welcome you on the rural fight YouTube channel. तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं सबसे पहले Social media Facebook पे आपको कैसे ठगा जाता है। दोस्तों हर रोज़ Social media पे ठगने वाले बैठे हैं तो हर रोज़ कोई ना कोई नया जाल बिछाते हैं। तो आजकल क्या करते हैं, एक न्यूडिटी जाल बिछाया हुआ उन्होंने। दोस्तों आपके पास मैसेंजर पे कोई चैट शुरू करते हैं, सबसे पहले आपके पास चैट शुरू करेंगे। हो सकता है कि मैसेंजर पे ना करके इंस्टा पे शुरू कर दें, हो सकता है कि व्हाट्सएप पे चैट शुरू कर दें। कोई आपको अननोन ही होगा जो आपके नॉन में नहीं होगा, और मोस्टली फ़ॉरेन आईडी से आते हैं, फ़ॉरेन आईडी से आते हैं। तो मैं आप बीती बताता हूँ, मेरे एक दोस्त के साथ बीती थी। तो उसके पास क्या हुआ कि उसके पास मैसेज आया हेलो हाय। शुरू में एक दो दिन आपसे हेलो हाय बात करेंगे, फिर बोलेंगे कि हम आपके देश में घूमना चाहते हैं और हम आपके देश में उधर घूमने आ रहे हैं। फिर आपसे ना कुछ टिकट विकेट के लिए कुछ बोलेंगे कि आप वहाँ होटल में ये बुक करवा दो, वो बुक करवा दो, आपका मतलब, या फिर आप मेरे को इतने पैसे भेज दो, मैं आपको वहाँ आकर के दे दूँगा। ऐसा कुछ जाल बिछाते हैं, ठीक है। फिर आपको आपसे आपके पास यदि आप उस जाल में नहीं फंसते हो तो दूसरा जाल एक और है इसी के अंदर, न्यूडिटी वाला। आपसे पहले हेलो हाय पे बात करेंगे, बात करने के बाद आपसे धीरे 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 फ्रैंक हो जाएंगे, और फ्रैंक होने के बाद ना लड़कियां होती हैं ऑलमोस्ट उसके अंदर, और वो न्यूडिटी पे आ जाती हैं, अपने कहूँ तो मैं न्यूड हो जाती हैं, कहने का मतलब सारे कपड़े उतारना। तो फिर उसके बाद है ना, जब कोई न्यूड न्यूड पर्सन होता है तो कुछ लोगों को उनके बारे में पता नहीं होता और वो उनकी वीडियो देखते जाते हैं, वीडियो देखते जाते हैं। फिर वो स्क्रीन रिकॉर्डर के माध्यम से, स्क्रीन रिकॉर्डर और स्क्रीनशॉट लेकर के आपकी वीडियो या आपके स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। फिर आपको ब्लैकमेलिंग का धंधा शुरू होता है। आपको ब्लैकमेल किया जाता है कि आप, आप या तो मुझे इतने रुपए दे दो, नहीं तो मैं आपकी जो फ़ोटो है, आपकी जो वीडियो है उसको मैं सोशल साइट पे वीक सोशल साइट पे लीक कर दूंगा। फिर आप डर जाते हो और आप डर करके उनको पैसे देने आपकी मजबूरी बन जाती है, आप पैसे दे देते हो उनको, तो आप ये ठगे जाते हो। तो दूसरे नंबर पे हम बात करने वाले हैं Social media पे जैसे लिंक बना करके आते हैं। दोस्तों Social media पे आपका आईडी हैक होती है। आईडी हैक कैसे होती है? आपको ना हैकर कोई ना कोई लिंक बना करके देता है, और जब आपके पास कोई लिंक आता है तो आपको नया आईडी और नया पासवर्ड आपको डालना होता है। ऐसे किसी भी लिंक जो अननोन लिंक है ना, उन पे आप कभी भी खोलने की कोशिश मत किया करो, क्योंकि आप उन अननोन लिंक होते हैं ना, वो एक ट्रैप होता है आपको फंसाने का। आप उनके ऊपर क्लिक करते हो तो आपकी आईडी में ना पासवर्ड और आईडी मांगेगा, आप वहां आईडी पासवर्ड भरोगे और वो सीधे आईडी पासवर्ड जो हैकर होता है उसने वो ट्रैप बिछाया, वो वहाँ पे आपके आईडी पासवर्ड दिख जाते हैं। फिर आपको लॉग आउट कर देता है और वो आपकी वहाँ से आपका जो अकाउंट है उसको लॉग इन कर लेता है। फिर आपके पास ब्लैकिंग ब्लैकमेलिंग का धंधा शुरू हो जाता है। जो तीसरे नंबर पे बात करते हैं, तीसरे नंबर पे फेसबुक या social media पे आपको कैसे ठगा जाता है। तीसरे नंबर पे जैसे आजकल मैं फेसबुक पे देख रहा हूँ, आपके सेम नाम से ही एक आईडी बनाते हैं, बिल्कुल सेम नाम से ही, और जितने फ्रेंड होते हैं ना, फ्रेंड सर्कल में देख लेंगे, फ्रेंड लिस्ट है, उन्हीं फ्रेंड को दोबारा से रिक्वेस्ट भेजेंगे। और दोबारा से रिक्वेस्ट भेजने के बाद जब ऐसा हो जाएगा ना कि 20-30 म्यूचुअल फ्रेंड हो जाएंगे, तो फिर उनमें से किसी एक के पास किसी एक के पास मैसेज आएगा कि मुझे ना सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार रुपये चाहिए और मैं कल दस बजे तक आपको दे दूंगा, आप एक बार कॉल करके मुझे डिस्टर्ब ना करें, मैं अभी ऑपरेशन थिएटर में हूँ। कोई ऐसी मुश्किल में बताएंगे कि आप उनके पास कॉल भी ना कर पाओ, वीडियो कॉल भी ना कर पाओ। तो फिर आप कई लोगों को जिनको पता होता है ना, वो तो पैसे भेजते नहीं हैं, और जिनको नहीं पता होता है इस ट्रैप के बारे में तो वो तुरंत भेज देते हैं और फिर बाद में पछताते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये थे तीन ऐसे जाल जो आपको फंसाने के लिए, आपके अकाउंट को खाली करने के लिए आ, बनाए जाते हैं या बिछाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं इनसे बचना कैसे है। दोस्तों सबसे पहले तो आपको कभी भी जैसे ऐसा लगे ना कि ये एक तरह से सेम आईडी है, सेम, एक बार आपको पता तो हो ही जाता है कि मैंने इस बंदे की रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली थी, तो दोबारा से किसी बंदे की रिक्वेस्ट आती है तो उसको एक्सेप्ट ना करें, या फिर उसको उसकी उसका अकाउंट को एक बार गो थ्रू करके देखें कि उसके अकाउंट में कौन-कौन फ्रेंड है, कैसे है और ये अकाउंट कब क्रिएट हुआ है। ठीक है, और दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं अननोन लिंक्स की। कभी भी दोस्तों अननोन अननोन जितने भी लिंक्स आते हैं ना, उनके ऊपर क्लिक ना करें। पहले आता है कि जियो आपको 125 जीबी डाटा दे रही है, आपको ये तीन लाख का ऑफर मिल रहा है, फलाना मिल रहा है। क्या ऐसा पॉसिबल है कि आपको फ्री में इतना सब कुछ मिल जाएगा? क्या किसी को कभी मिला है? नहीं मिलता दोस्तों। ये एक फंसाने का एक जरिया होता है, एक ट्रैप होता है, एक जाल होता है जिसके अंदर आप जल्दी से फंस जाते हो। जो तीसरे नंबर पे बात करते हैं दोस्तों, तीसरे नंबर पे आपका जो पासवर्ड होता है ना, पासवर्ड को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग रखो। पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। दोस्तों मोस्टली लोगों का यदि पासवर्ड देखें ना, तो जैसे फेसबुक पासवर्ड की बात करता हूं दोस्तों, फेसबुक पासवर्ड की बात करता हूं तो फेसबुक पासवर्ड मोस्टली लोगों का तो फ़ोन नंबर ही आता है। सेवेंटी परसेंट लोग है ना अपना फ़ोन नंबर डाल के रखते हैं, फिर कुछ फ़ोन नंबर और कुछ अपना नेम को उल्टा पलटा करके डालते हैं। क्या हैकर ये फ़ोन फ़ोन नंबर और इन चीज़ों को सर्च नहीं कर पाएगा, एक्सेस नहीं कर पाएगा? कर लेता है इजीली। तो आपके जो अकाउंट के लीक होने के, अकाउंट के हैक होने के जो खतरा है ना, वो बढ़ जाता है। तो इसलिए इन तीन चीज़ों पे आपको काम करना है। ना तो कभी भी अननोन लिंक्स पे क्लिक करना है, ना ही किसी की अननोन फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करनी है, और ना ही आपको अपने पासवर्ड में आपको आपका पासवर्ड ईजी नहीं रखना है, आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है।
तो ये थी दोस्तों आज के लिए आपके लिए आपके लिए बहुत ही कमाल की इन्फॉर्मेशन। यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मिलिए तब, और यदि ये मेरी कम और यदि आपको ये मेरी कोशिश अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके और एक, एक वैल्यूएबल प्यारा सा कमेंट मुझे दे करके जाइए, ताकि मेरे को एनर्जी दे अगली वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक be happy, keep smiling, take care, thank you.